Hi everyone, welcome back to my YouTube channel online study Gyan. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यूपी बोर्ड का 2015 का 10th class का सामाजिक विज्ञान का पेपर। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये पेपर है आपका यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2015 का पेपर है, 10th class का सामाजिक विज्ञान का, social science का। इसके अंदर टोटल पेज हैं आठ और इसका पूर्णांक है सेवेंटी नंबर, टाइम है इसका तीन घंटा पंद्रह मिनट। यहाँ पे देखते हैं नीचे पेपर आपका दो सेक्शन में डिवाइड है, कै में और ख में। कै पैंतीस का, ख पैंतीस का और तीस नंबर आपके प्रैक्टिकल के, तो सौ नंबर आपके कंप्लीट हो जाएंगे। 2022 का पेपर भी आपका सेम आएगा, दो सेक्शन में डिवाइड रहेगा और 2022 का पेपर आपका हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं आगे, यहाँ पे पहला पेज खत्म हो जाता है, ठीक है। उसके बाद है आपका सेकंड पेज, यहाँ से स्टार्ट है आपका खंड के बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है। निम्नलिखित विकल्पों में से सही उत्तर चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। और ये है गाइज आपका पहला क्वेश्चन, लोकसभा में नामित सदस्यों की संख्या है। आपका पहला ऑप्शन है दो, सेकंड ऑप्शन है चार, थर्ड ऑप्शन है बारह, फोर्थ ऑप्शन है पाँच। लोकसभा में नामित सदस्यों की संख्या है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट दो। लोकसभा में दो जो है नामित सदस्यों की संख्या है और लोकसभा में टोटल सदस्यों की संख्या है पाँच सौ बावन, ये भी आपको ध्यान रखना है। लोकसभा में टोटल सदस्य पाँच सौ बावन और लोकसभा में नामित सदस्य वो हैं दो। उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन के प्रणेता थे। आपका पहला ऑप्शन है ज्विंगली, सेकंड ऑप्शन है काल्विन, थर्ड ऑप्शन है राजा फिलिप, फोर्थ ऑप्शन है मार्टिन लूथर। जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन के प्रणेता थे, तो इसका राइट आंसर है option fourth Martin Luther. Martin Luther Germany में धर्म सुधार आंदोलन के प्रणेता थे। उसके बाद है गाइज आपका तीसरा क्वेश्चन, रेलगाड़ी का आविष्कार किया। आपका पहला ऑप्शन है जेम्स वाट ने, सेकंड ऑप्शन है जॉर्ज स्टीफेंसन ने, थर्ड ऑप्शन है क्रॉम्पटन ने, फोर्थ ऑप्शन है कार्ल राइट ने। रेलगाड़ी का आविष्कार किसने किया? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड जॉर्ज स्टीफेंसन ने। जॉर्ज स्टीफेंसन ने रेलगाड़ी का आविष्कार किया था और जॉर्ज स्टीफेंसन को रेलवे का पितामह या रेलवे का जनक भी कहा जाता है इन्हें, ठीक है, जॉर्ज स्टीफेंसन को। आगे है आपका चौथा क्वेश्चन, बेगम हजरत महल ने स्वतंत्रता संग्राम में कहाँ नेतृत्व किया था? आपका पहला ऑप्शन है लखनऊ में, सेकंड ऑप्शन कानपुर में, थर्ड ऑप्शन झांसी में, फोर्थ ऑप्शन बरेली में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट लखनऊ में। बेगम हजरत महल ने स्वतंत्रता संग्राम में लखनऊ से नेतृत्व किया था, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है। उसके बाद है सेकंड पांचवा क्वेश्चन, लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना है ये आपको बताना है। आपका पहला ऑप्शन है दो वर्ष, सेकंड ऑप्शन है पाँच वर्ष, थर्ड ऑप्शन है आठ वर्ष, फोर्थ ऑप्शन है छः वर्ष।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड पाँच वर्ष। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। राष्ट्रपति का कार्यकाल, प्रधानमंत्री का कार्यकाल, मुख्यमंत्री का, विधानसभा का, सभी का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, ठीक है। बट राज्यसभा का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका सेकंड जो है वो राइट आंसर है पाँच वर्ष। उसके बाद है छठा क्वेश्चन, भारतीय संघ के राज्यों में सबसे बड़ा न्यायालय है। भारतीय संघ के राज्यों में सबसे बड़ा न्यायालय है, आपका पहला ऑप्शन है उच्च न्यायालय, सेकंड ऑप्शन है सर्वोच्च न्यायालय, थर्ड ऑप्शन है जिला न्यायालय, फोर्थ ऑप्शन है राजस्व परिषद। तो भारत के संघ के राज्यों में सबसे बड़ा न्यायालय है तो वो है सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय होता है सुप्रीम कोर्ट, पूरे भारत का या हर देश का एक सुप्रीम कोर्ट होता है। तो भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है सर्वोच्च न्यायालय, वो सबसे बड़ा न्यायालय है। और एक होता है हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय, वो हर राज्य में एक होता है, बट सुप्रीम कोर्ट जो होता है सर्वोच्च न्यायालय, वो पूरे देश का होता है एक, ठीक है। पूरे भारत के अंदर तीस के आसपास जो है उच्च न्यायालय है, हाई कोर्ट है, बट सुप्रीम कोर्ट जो है सर्वोच्च न्यायालय वो केवल एक ही है। ऑप्शन सेकंड आपका इसलिए राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे आपके आपका सेकंड पेज खत्म हो जाता है। उसके बाद है आपका थर्ड पेज, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न। और सातवां क्वेश्चन है आपका, प्रथम विश्व युद्ध के दो परिणाम लिखिए। प्रथम विश्व युद्ध हुआ था आपका 1914 से 1918 ईस्वी तक, ठीक है। इसके जो दो परिणाम निकले थे वो पहला था बरसाई की संधि, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद में बरसाई की संधि हुई थी। और सेकंड था जर्मनी बरसाई की संधि, और सेकंड हो जाएगा आपका लीग ऑफ नेशन की स्थापना, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद में लीग ऑफ नेशन की स्थापना की गई थी। और प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, तुर्की ये वाला जो ग्रुप था ये हार गया था, ठीक है। इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस ये जीत गए थे युद्ध। उसके बाद है आठवां क्वेश्चन आपका, महात्मा गांधी द्वारा प्रारंभ किए गए किन्हीं दो आंदोलनों के नाम लिखिए। तो इसमें हो जाएगा असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन। उसके बाद है गाइज आपका नवा क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति के दो विशेष अधिकार लिखिए। तो इसमें हो जाएंगे क्षमादान की शक्ति और सैन्य शक्तियाँ, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति किसी भी, कितनी भी बड़ी से बड़ी सजा को माफ़ कर सकता है, छोटी कर सकता है, ठीक है। जहाँ तक कि मृत्युदंड को भी ये कम माफ़ कर सकता है राष्ट्रपति, ठीक है। और सैन्य शक्तियाँ अगर हम राष्ट्रपति की देखें तो राष्ट्रपति भारत की थल सेना, जल सेना, वायु सेना सभी सेनाओं का प्रमुख होता है राष्ट्रपति। उसके बाद है दसवां क्वेश्चन, रूसी क्रांति में लेनिन के योगदान का वर्णन कीजिए। तो इसका जो योगदान था वो था बोल्शेविक दल की स्थापना करी लेनिन ने, और जमींदारों की जमीन छीनी और किसानों को दी। और थर्ड हो जाएगा निजी कारखानों को सरकारी घोषित किया लेनिन ने। उसके बाद है आपका नरमपंथियों और गर्मपंथियों के बीच क्या अंतर था, ठीक है। तो नरमपंथी वो होते थे जो किसी भी मुद्दे को किसी भी किसी भी मुद्दे को बातचीत के जरिए सुलझाने की कोशिश करें, और गर्मपंथी वो होते थे जो मार धाड़ से मामले को सुलझाने की कोशिश करते थे, ठीक है। तो नरमपंथियों के जो हेड थे वो थे मोतीलाल नेहरू और गर्मपंथियों के थे बाल गंगाधर तिलक। उसके बाद है ग्यारहवां क्वेश्चन, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के तीन प्रमुख कार्य लिखिए। तो इसमें हो जाएगा राज्यों की राजनीतिक और आर्थिक सामाजिक समस्याएं, ठीक है, इस टाइप से। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के संगठन पर प्रकाश डालिए और इंग्लैंड की औद्योगिक क्रांति, राष्ट्र संघ की असफलता, चुनावी प्रक्रिया, सार्क से आप क्या समझते हैं, ये है आपका छः नंबर में। सार्क की जो फुल फॉर्म है वो है the South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। इसकी हिंदी में फुल फॉर्म है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। The South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क की फुल फॉर्म है। तो इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं छः नंबर में। उसके बाद आएगा गाइज आपका चौथा पेज, ठीक है। यहाँ पे आएंगे आपके मानचित्र वाले क्वेश्चन। वह स्थान जहाँ 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, तो यह हुआ था मेरठ में। वह स्थान जहाँ बुलंद दरवाज़ा स्थित है, तो बुलंद दरवाज़ा है फतेहपुर सीकरी में, जो कि यूपी में पड़ता है। वह स्थान जहाँ कुंभ मेला पड़ता है, तो कुंभ मेला चार जगह पड़ता है, ठीक है, हरिद्वार, नासिक और पता नहीं कहाँ कहाँ पड़ता है, चार जगह पड़ता है, तो लिख सकते हैं आप। हरिद्वार तो इम्पोर्टेंट है और इलाहाबाद में भी होता है, ठीक है, हरिद्वार, इलाहाबाद, नासिक। वह स्थान जहाँ टैगोर ने विश्व भारती विश्वविद्यालय स्थापित की, स्थापित किया, तो वो स्थापित किया था शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में। वह स्थान जो टीपू सुल्तान की राजधानी थी वो थी श्रीरंगपट्टनम। गाइस मैपिंग वाले क्वेश्चन में आपको आधा नंबर मिलेगा आपको जगह का नाम लिखने का कॉपी पे, और आधा नंबर मिलेगा आपको एक मैप मिलेगा आपको वहाँ पे क्वेश्चन हॉल में, तो एग्जाम हॉल में, तो वहाँ पे आधा नंबर मिलेगा आपको मैप में दर्शाने का। जगह आपको मैप में दर्शानी रहेगी, उसका मिलेगा आधा नंबर। आधा नंबर मिलेगा आपको जगह का नाम लिखने का अपनी कॉपी में। ये दृष्टिबाधित छात्रों के लिए है, ये आपको छोड़ देना है। और उसके बाद में यहाँ से स्टार्ट होता है आपका खंड ख। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है, आपका पहला ऑप्शन है अमेजन का डेल्टा, सेकंड ऑप्शन है गंगा का डेल्टा, थर्ड ऑप्शन है मिसिसिपी का डेल्टा, फोर्थ ऑप्शन है नील नदी का डेल्टा। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है तो वो है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, जो कि पश्चिम बंगाल में पड़ता है। ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है, ठीक है। उसके बाद है छठ सोलहवां क्वेश्चन, समय से पहले समाप्त होने वाली पंचवर्षीय योजना है। प्रथम पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, पंचम पंचवर्षीय योजना, सात सातवीं पंचवर्षीय योजना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, पंचम पंचवर्षीय योजना समय से पहले समाप्त होने वाली पंचवर्षीय योजना है।
उसके बाद है सत्रहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? पहला ऑप्शन है सूती वस्त्र उद्योग, सेकंड ऑप्शन है चीनी उद्योग, थर्ड ऑप्शन है सीमेंट उद्योग, फोर्थ ऑप्शन है जूट उद्योग। कृषि पर आधारित उद्योग नहीं है तो वो है सीमेंट उद्योग, बाकी तीनों कृषि पर आधारित हैं। उसके बाद है अठारहवां क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है, पहला ऑप्शन है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, सेकंड ऑप्शन है सात हज़ार चार सौ, सात हज़ार सात सौ सैंतालीस मीटर, थर्ड ऑप्शन है छः हज़ार छः सौ छियालीस मीटर, फोर्थ ऑप्शन है पाँच हज़ार पाँच सौ पैंतालीस मीटर। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट आंसर है, ठीक है। उसके बाद है गाइस उन्नीसवां क्वेश्चन, कोलार संबंधित है, आपका पहला ऑप्शन है कोयले से, सेकंड ऑप्शन है सोने से, थर्ड ऑप्शन है अभ्रक से, फोर्थ ऑप्शन है मैंगनीज से। कोलार का संबंध किससे है? तो कोलार का संबंध है सोने से, ऑप्शन सेकंड आपका राइट आंसर है। उसके बाद है बीसवां क्वेश्चन, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? पहला ऑप्शन है सिंधु नदी पर, सेकंड ऑप्शन है गंगा नदी पर, थर्ड ऑप्शन है यमुना नदी पर, फोर्थ ऑप्शन है कृष्णा नदी पर। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ राइट आंसर है कृष्णा नदी पर। नागार्जुन सागर परियोजना आंध्र प्रदेश में है, कृष्णा नदी पर स्थित है ये। उसके बाद आते हैं ये आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न। आर्थिक नियोजन के दो उद्देश्य बताइए। तो इसके दो उद्देश्य हो जाएंगे, संपत्ति के असमान वितरण को कम करना और दूसरा हो जाएगा आय और रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना, ठीक है। भारतीय वनों के ह्रास के दो कारण लिखिए, तो कुछ भी लिख सकते हैं आप लोग इसमें, वनों की कटाई वटाई जो भी है, सौर ऊर्जा के दो महत्व, ठीक है। उसके बाद है पच्चीसवां क्वेश्चन, हरित क्रांति किसे कहते हैं? इसकी दो विशेषताएं बताइए। कृषि उत्पादकता कृषि उत्पादकता को बढ़ाने के लिए लागू कई लागू की गई एक नीति जिसमें उन्नत किस्म के बीजों का यूज किया गया, हरित क्रांति कहलाती है, ठीक है। कृषि उत्पादकता को बढ़ाने के लिए लागू की गई एक नीति जिसमें उन्नत किस्मों के बीजों का यूज किया गया, हरित क्रांति कहलाती है। इसकी दो विशेषताएं लिख दीजिएगा। <clears throat> उसके बाद में है छब्बीसवां क्वेश्चन, प्राकृतिक आपदा किसे कहते हैं? किन्हीं चार आपदाओं के विषय में लिखिए। प्राकृतिक आपदाएं मतलब प्राकृतिक रूप से आई गई आपदाएं प्राकृतिक आपदा कहलाती हैं और इनमें चार हो जाएंगी, जैसे भूकंप, सुनामी, बाढ़ और ज्वालामुखी विस्फोट, ठीक है। तो आप लोग लिख सकते हैं। <clears throat> उसके बाद में ये आपके क्वेश्चन है कुछ और, और यहाँ पे आके आपका पेपर ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो बस इतना ही था गाइस पेपर में। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।